Hello everyone, मैं विशुजीत सिंग, आप सभी का दाई नपस स्वागत करता हूँ दोस्तो आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 102 आदुरिक विशु के बारे में बात करने वाले हैं आज 13 जून है, आज आपका एक्जाम भी होने वाला है MA History MHI 102 का एक्जाम से पहले ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट रहने वाली है इस वीडियो के अंदर में हम बात करेंगे कि किस चैप्टर पर आपका फोकॉस ज़्यादा रहना चाहिए किस पॉइंट को आपको पढ़कर जाना चाहिए, किस तरह के कोशिंस बन कर आ सकते हैं कोशिंबेबर का पैटर्न क्या हो सकता है क्योंकि ये जो नया स्लिबस का पहला आपका एक्जाम होने वाला इस पूरे बुक के अंदर में टोटल 26 लेसन आपको पढ़ने के लिए मिलते हैं अब यहाँ पर 26 लेसन है तो इसका मतलब है नहीं कि हर एक लेसन से कोशिंट बन कर आएगा और यह पॉसिबल भी नहीं है इगनू के अंदर में कोशिंट पेपर का पैटन होता कैसा है सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो इगनू के अंदर में जो question paper का pattern होता है वो normally एक question जो बन कर आएगा आपका उसमें 10 questionber के अंदर मेंoperल 10 question आते हैं पूरा question paper 2 part में बटा होता है part A और part B, part करके 2 part में बटा होता है हर एक part में 5 last caution होते हैं ठीक है और आपको हर एक part से 2 question solve करना अनिवार्य होता है compulsory होता है कि आपको 2 question solve करना ही करना है total 5 question solve करनी होते हैं तो अगर मान के चलो आप part A से 2 question solve कर रहे हैं तो part B से आपको 3 question solve करने पड़ेंगे ठीक है या फिर part A से 3 कर रहे हैं पार्ट बी में आपको दो करने पड़ेंगे और उसी के basis पे आपको number मिलते हैं हर एक question की जो value होती है वो आपका 20 का होता है एक question solve किया वो आपको अगर अच्छे तरीके solve करें तो 20 में से आपको number मिलने वाले हैं ठीक है इस तरीके से कुछ question बनता है पूरा question paper का कुछ इस तरह से format होता है और इसी question paper के अंदर में कुछ टिपनी based question भी पूछे जाते हैं टिपनी बेस question क्या होते हैं कि जिसके अंदर में आपको para writing करनी होते हैं टॉपिक दे दिया उसके उपर ने आपको पर है और हर एक chapter के अंदर में जो भी topic है जो भी questions बनते हैं हर एक chapter के उसको अल्रेडी में एक वीडियो के अंदर में discuss करवा चुका हूं तो अगर अभी तक आपने वीडियो नहीं देखा तो उसको देखे जिससे थोड़ा बहुत आपको help नहीं सकता है उतना time है नहीं पर आपके बुक का नाम है आधुनिक विश्व मौर्ण वर्ल्ड इस modern world की बुक के अंदर में जितने भी topic हैं almost आपने topic 8th class में पढ़ा है 9th class में पढ़ा है 10th में 11th में पढ़ा है उसके बाहर का कोई topic नहीं है ठीक है उसके बाहर का कोई topic इसके अंदर में एड़ नहीं कि पढ़ रहा है ठीक है यहां पर हम देखें हैं तो सबसे पहला जो दो topic आते हैं आपका ज्यान ओदे और पुना जागरन यह important है ठीक है ज्यान ओदे और पुना जागरन दोनों में से question बनकर आना ही आना होता है compulsory है क्योंकि दोनों एक ideological based पे question रहता है ठीक है वहीं से मतलब जैसी ज्यान हो दें कि हम बात करते हैं या पुना जागरन की बात करते हैं तो वहीं से सुरुवात होती है आदोनिक विश्व की किसी भी चीज़ का नीव रखने से पहले जब आप कहते हैं कि आम का पेड लगाएंगे तो सबसे पहले गुठली को बोया जाता है जमीन में उसके बाद वो पेड़ बनता है तो प्रोसेस क्या है पेड़ बनने का गुठली को बोया जमीन को खोदा किस तरीके से गुठली बोया है उसके में से किस तरी से निकला धिरे-दिरे करके बढ़ा हुआ तो वह पूरा प्रोसेस आना तो सबसे पहले जो आइडिलोजी बनी किसर से आधुनिक विश्फ बन सकता है, वो पुनहा चागरन और ग्यान अदे से ही शुरुबात होता है, त्पोना को सबस floss what तम्हें के खटम किया गया और युग का किससर से पतन हुआ, वह यहीं से आपका शुरुबात होता है, पुनहा जागरन विज्ञान का मतलब एक तरह से आगमन था जहां पर विज्ञान को accept किया गया मनुस्य के दौरा तरकी विकास को accept किया गया एक नई संस्कृति सब्वेता की उड़य यहां पर देखा जाता है ठीक है ज्ञानोदे के साथ साथ में यह चीजी चलती है तो इन दोनों च करती चले गई लोगतंत्र की स्थापना कैसे अगर जनतांत्र के ववस्ता कि स्थापना किस प्रकार से हुई ठीक है कौन-कौन सी मांगे थी किस तरह से लोगों के लिए हतकंडे अपना है ठीक है उन से चीजों को आपको यहां पर explain करने के जोड़ोत रहेगी बट इसके अ आप एक आइडिलोजी के उपर में वग करते हो कि भिया पुनह जागरन हो गया ग्यानोदे हो गया आप भिज्ञान के और बढ़ रहे हो तो एक राज्य का सिधान्त यूँ बनता है कि जिस छेत्र में रह रहे हो उसको लेकर आपके लिए क्या वैल्यू है ठीक है किस तरह क आप उसको चाहते हो और अलग अलग विचार धाना के अंदर में राज्य का सिधान्त क्या है वो मेंटर करता है तो आप अगर राज्य का सिधान्त सरीफ पढ़कर जाओगो न सारा जो इतने भी आईडिलोजी है ना सारा कवर हो जाता है चाए नारिवादी सिधान्तो इतने भी मतलब मैंने अभी कमेंट दिखा ना पीछे 6-7 मेने से क्योंकि मैं वीडियो बना नहीं रहा था तो अभी मैंने जस्ट कमेंट के तुरू गो थू हुआ हूँ तो मैंने देखा कि बहुत सारे कोश्चन ऐसे पूछे जारते कमेंट के अंदर में कि सर कितने पेज में आंसर लिखना है तो यहां पर पेज मेंटर नहीं करता कि आप कितने पेज में आंसर लिख रहे हो सबसे मोस्ट इंपोर्टन चीज पूरे वीडियो के अंदर में ये रहे गया आपके लिए कि आपको वर्ड लिमिट पर फोकॉस करना है जब आप अपना कोश्चन पेपर ल कोश्चन लिमिट के अंदर में मतलब पूरे कंपलीट नहीं कर रहे हो तो भी आपके नंबर कटेंगे हैं वहां पर नंबर प्रॉपर नहीं मिल सकते हैं और नंबर बहुत बुरी तरसे घटता है ठीक है इगनु है तो इसका मतलब है नहीं कि मजाग मैं आप लेके जा रहे करने वाले student 90 निन आने वे भी कर दूटें कोई बड़ी बात नहीं अब यहाँ पर हम बात करें तो जो वर्ड लिमिट है कितने तो 500 वर्ड का लिमिट होता है प्रॉपर आपको 500 वर्ड के लिए फोकॉस करना है कि 500 वर्ड के अंदर में यह आपको आंसर कंप्लीट करना है कोई बहुत बड़ा बड़ा लिखे रहा है तो उसके दस पेज भी लगा है तो भी 500 वर्ड क्या पता कम ना हो पाए तो वो डिपेंड करता है आपके राइटिंग स्किल पे आपका राइटिंग स्किल किस परकार का है उसके हिसाब से आप उसको कैल्कुलेट कर सकते हो एक अब देखो यहां पर जो मैंने आपको बड़ा दो चैप्टर ग्यान ओदे और यह पुना जागरन वाला जो पूरा टॉपिक यह दोनों यह दोनों टॉपिक इंपोर्टेंट है फ्रांसी सिक रांती के अंदर में आपको डिट को रिमाइंड करके चलना है राज्य कसिदान इस तरीके से बिरोकरिसी सिस्टम का उदे हुआ और अलग-अलग कंट्री के अंदर में इसका रोल कैसा है जपान के अंदर में बात करें बृतन के वात करें तो इसका रोल किस परकार से है यह भी एक इंपोर्टेंट टॉपिक रहता है तो यह इसको भी आपको पढ़के च यांदर में आ जाता है राश्टवाद के परती जो आपकी भावना शेंद belong डिक अवह मैं foda Parliament and only between करेण क्या समाज बाद यह क्या जाब की सुरवात होती है जो एक सपोड करता था है यहां अप्छूसलींड है नासू करता था दूसरा आइल आपकर करन की सुरुवात हुई वो आपको यहां पर बताना है तो यह दोनों टॉपिक भी रहेंगे जो जिसको आप देखके चल सकते हो पढ़ सकते हो ठीक है उसके बाद आपका समराजिवाद उपनिवेश्वाद वियोपनिवेश्यकरन बहुत बच्चे वाला टॉपिक है बट विलोगं कहीं जाकर बस रहे है तो यह किस तरीक से चीज़ें के जांगी बताव रास्त्राज्य ववस्ता चलती है बेश्वी सताबडी के अंदर में क्या प्र्तिवंदील रही सीतियू जासा दो क्यारा गुटनिवेश्यक्वन क़ुटनियड की चांवर है वह पैससे एक वो आपको clear करके चलना है, यहाँ पर एक चीज और आपको ध्यान रखना है, जब आप 500 राइटिंग कर रहे हो ना, तो कोई भी question है, for example, आप question मान के चलो, कि question मान के चलते हैं कि Soviet Sun के अंदर में जो रूसी क्रांती हुई, और Soviet Sun के अंदर में ही क्यों हुई, अब यह जो question पूछे जाने का तरीका है आपके थोड़ा सा change हुआ इस बार से, क्यों change हुआ है, इसका reason यह है कि आपका जो knowledge है, वो किताबी knowledge से बढ़कर हो, खुद आपना अंदाजा लगा सको किसी चीज़ को लेकर सोचने की सकती आपके डेवलेप हो, उसके कारण से आपके question पूछे जाने के तरीके में भी परिवरतन किया गया है, अब यह जो question है ना, कि जो 1977 की करांती हुई, या समाजवादी करांती हुई, वो रूस में, सोगे संग में ही क्यों हुआ, तो इसको जब answer आप लिखोगे, तो सबसे पहले आप यह डिफाइन करोगे, कि समाजवादी करांती है क्या, या सामयवादी करांती है क्या, या 1977 की करांती है क्या, ठीक है, सबसे पहले आपने एक पैरा के अंदर में इसको पूरा define करते है, डिटेल में, उसकी बाद यहाँ पर बताऊगे कि रूस में क्यों हुआ, उसके reasons क्या थे, ठीक है, प्रॉपर वहाँ पर define क्या है कि रूस के अंदर में क्यों हुआ, उसके जो भी points पे, लास्ट में आपको क्या करना पड़े है, एक conclusion दे सकते हो, आप निसकर्स के साथ मैंन कर सकते हो, कि निसकर्स end of the topic यह निकलता है, और यहाँ पर आपका summary यह रहेगा, इस तरीके साब उसको आपर बता सकते हैं, जैसे ही आप इतना करते हो, एक अच्छा impression बनता है, है, जब आपका paper खतम होने वाला होगा, तो before 10 minute, मतलब आपका exam खतम होने से 10 minute पहले आपको करना क्या है, तो जो भी आपने लिखा है, बारबर pen स्विच करने की जूरत नहीं है, कि black से use कर रहे हो, white यूज कर रहे हो, blue यूज कर रहे हैं, जैसा कुछ करने की जूरत नहीं ह पूरा answer A to Z लिखो, last में 10 minute पहले exam छोड़ दो, आपका exam हुआ है, नहीं हुआ है, आपने पूरा लिखा है, नहीं लिखा है, matter नहीं करता, आप वहाँ पे छोड़ दो, छोड़ने के बाद आपको सबसे पहले करना क्या है, जितने भी आपने answer लिखे हैं, अगर आपको ला रहे है न, तो उस word को, उस line को underline जरूर करें, ठीक है, blue pen से कर दे, black pen से कर दे, no matter, बट आप करें जरूर, ठीक है, जो चीज़े हैं, और इसका मतलब यह नहीं कि पूरी book को यह underline करके आगे, जो important topic है, अगर आप कोई define करते हुए topic लिख रहे हो, कि रूस के अंदर में इस अगर कि आपने question mark के साथ में लिखा है, तो उसको underline कर सकते हो, ठीक है, यह सामयवादी करांती क्या है, तो उसको आप वहाँ पर underline करके लिख सकते हो, इस तरीके से आप वहाँ पर define करते हो जाओगे, जिसके basis के आपको अच्छे number मिलते ही मिलते हैं, कहीं नहीं जाते और आपको एक चीज़ का और ध्यान रखना है, कुछ भी हो जाए, आपको छोड़ कर नहीं आना है, कि question paper छोड़ कर आ गया है, क्या दिक्कत है, ठीक है, बाद में देख लेंगे, ऐसा नहीं करना है, आपको try करना है कि जादा जादा question को आप अच्छे तरीके से solve कर सको, औ question paper करते समय, time management बहुत matter करता है, ठीक है, आप हर एक question पर कितना time दे रहे हो, ये भी बहुत matter करता है, हर एक question को करने में कितना time लगा, कितना time आपने दिया, ठीक है, पहला question, दूसरा question में बहुत जादा time लगता है, बात के तीन question के अंदर में आपको almost 30-30 minute का time होता है, या महारत आसिलो, जिसको लगता हो, आपको या ये वाला question तो best है, ये वाला मैं कर सकता हूँ, ठीक है, इस तरीके से आप questions को select कर सकते हो, आगे बात करें, तो राजनिती, करांती, रूश के अंदर में किस प्रकार से जिसके बारे में हम बात कर रहे थे, विज्यान और इसके निहीरतार्त किस तरह से हैं, विज्यान के फाइड़ा क्या हुआ, नुफसान क्या हुआ, किस तरह से, मनुष्य के कल्यान के लिए विज्यान को उप्यों को आया बता सकते हो, ग्यान करांती, मुद्रन सूचना, तकनीकी परसार के बारे में बात करें, देखो तकनीकी संच कर रहे हैं तो किया तरक्की है यहां पर विकास हुआ है किस तरीके से मुद्रन उस समय पर सेम रूल प्लेई कर रहा था वह आपको यहां पर एक्स्पेंड करना होगा ठीक है मुद्रन मतलब छपाई का प्रेंटिंग प्रेस का जो कार्य हो दाता बुक जिससे पब्लिस हो कर आती थी आज तो उसकी वैल्यू दिरी दरी कम होती जा रही है बट फिर भी अपने स्टेज पर जिस समय पर यह आया होगा फिस समय पर प्रेंटिंग प्रेस मुद्रन का काम आया हुगा ठीक उसकी वैल्यू क्या थी उसके दिसाब से आपको यहां पर Xpentum के की आगे-गारे आधूनिक' है क्या अधूनिक यूद्ध बाहुत इंपॉट्डन टपिक है आज कि समय में क्से विब साइट को टारिट कर देना एक के कोई वाइर्स फ 모양 कि कोयी बिमारी क्राइब यह आदनी यूद्स की परणाली पनाली के अंदर में आते हैं तो 1991- 1991 अंदर में si. journalist की दिवार गिराने के गालने के साथ में जर्मानी किरान होता उसके सात में किस तरह से ससाइटी के अंदर में वह इंपेक्ट को बता सकते हो उपभूखता बाद आपका जो भी उपभोग कर रहे करता है और उसको कंज्यूम करता है तो कंज्यूम करने वाला ठीक है जो उसको खतम कर रहा है तो किस तरह से उसके राइट से हैं कि हाँ पर क्या चीज़े शुरुआत होते हो बोगता बात क्या अलग-अलग व्यस्व करन का अर्त्वस्ता पे क्या इंपक्त पड़ा है फॉजीटिव नेगटिव तो रहा है इस वह मेरा में मोटिव यह था कि आपके साथ में कोश्चन पेपर का एक पैटर्ण जो ता वह डिस्कस करना और यह आपको पता है कि जैसे यह नए स्लेबर्स की बुख है समेस्टर मोड में हिस्ट्री का जिसके अंदर में आपके पूश्चन पूछे जाने का जो तरीका है ना हिस्तीर से चेंज हुआ है जो पहले कॉश्चन पूछा जाता था ना डायुरिक कॉश्चन होज्च वाले बुक से पूसर थे यह वाले बुक के अंदर में ये वाले टॉंक था तॉ आप इसना अंसशंप अभर्ण का ना मतलब तरीका है नो डाइवर्ड हो चुका है वह ड पूरा पढ़ रहा है तो आपके हिसाफ से क्या हो सकता है उसको इंप्रूव कैसे क्या जा सकते हैं मतलब कुछ भी ठीक है तो वहां पर थोगा सा आप ऐसे निः रहjar little निए उसको जैसा मर्जी में कि जो मर्जी इसके फोली ठीक है तो थोड़ा सा कुर्स करना है कि आपके ही लेंग्व तो यहां पेंड करते हैं वीडियो मिलते हैं क्लिए वीडियो के अंतर में बाबाय टेकर होगा है रास्ट